Hello everyone, good afternoon and first of all very sorry, मैं ये सैटरडे को जनरली वीडियो रिकॉर्ड करता हूं और मैं इस बार नहीं कर पाया because I was in Delhi, N S E की रीजनल मेंबर्स कॉन्क्लेव था और फिर P H D C C I में मैं स्पीकर था। एक कल कॉन्फ्रेंस था, national conference on capital markets, तो वहां पे समीर अरोड़ा जी, हम लोग और बहुत सारे स्पीकर्स थे, तो I could not record it yesterday और आज कर रहा हूं। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंटली पिछला सीरीज जो था, अक्टूबर की सीरीज खत्म हुई पिछले हफ्ते में, अच्छा तो नहीं था और बहुत वॉलेटाइल और मिड कैप स्मॉल कैप की अच्छी पिटाई हुई है, वो हमने देखा। और अब नई सीरीज का आगाज है, नवंबर का सीरीज, और पहला दिन फ्राइडे तो अच्छा रहा एंड वो काफी हद तक प्रेडिक्टेबली अच्छा रहना था क्योंकि थर्सडे को जिस तरीके से कंफ्यूजन रहता है, कटान थी और अच्छा खासा करेक्शन आया पूरे हफ्ते में, उसके बाद एक पोजीशन लाइट होती है और ऐसा लगने लगा कि एक बार मार्केट चलेगा। बट एनीवेज फिंगर्स क्रॉस्ड, मुझे कोई बहुत ज्यादा तेजी ऊपर की तरफ नहीं लगती और मैंने पिछले हफ्ते भी यही बोला था कि we have to be very very cautious now, things are not as good as it was before और इंडियन आउट परफॉर्मेंस बहुत दिन तक कंटिन्यू नहीं हो सकती है, though in the longer run it will, but हम एक हफ्ते की बात करें, आगे के एक महीने की बात कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने बोला देखिए बॉन्ड यील्ड जिस तरीके से बढ़ रहे हैं तो दूसरे एसेट क्लासेस को ये जल्दी से पनपने नहीं देता और पांच परसेंट की बॉन्ड यील्ड is something. और जो टेंशन है इसराइल और हमास वाला वो तो चल ही रहा है, वो भी ग्रो हो रहा है, तो बट एनीवेज उस चीज को तो फिर भी मार्केट कहीं ना कहीं डिस्काउंट कर लेता है, but bond yields is something which is very important to watch for. और फिर हमने देखा कैसे ग्लोबल क्यूज, बाकी जो मार्केट्स है वो भी बहुत ज्यादा अच्छे नहीं चल रहे हैं और इनफैक्ट सब करेक्शन मोड से अब ऐसा हो गया कि बेरिश मोड पे आ गए सारे मार्केट्स। तो हमें ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ यहाँ पे भी इंडिया में होगा, करेक्शन मोड आ सकता है। नीचे देखते हैं अठारह हज़ार आठ सौ पे अच्छा सपोर्ट लिया मार्केट ने, दो सौ डेमा का रिस्पेक्ट किया और वहां से बढ़ा जरूर है। सो, अब एक बार हम आते हैं क्या क्या फैक्टर्स हम देखेंगे डोमेस्टिक फ्रंट पे। क्यू टू रिजल्ट सर्टेनली बहुत इंपॉर्टेंट है और इन सब रिजल्ट्स पे नजरें बनी रहेगी। लास्ट वीक के जो रिजल्ट्स थे रिलायंस और इन सब का भी रिएक्शन मार्केट देगा और यू एस फेड की मीटिंग्स है, फिर बैंक ऑफ जापान की मीटिंग्स है, फिर again F I Is D I Is के जो बाइंग्स है उनके ऊपर, और डी I Is तो फिर भी बाइंग करते हैं, F I Is are continuously selling. और एन टी पी सी के क्यू टू के रिजल्ट्स है, D L F, T V S motor, इन सब के रिजल्ट्स है, भारती एयरटेल, गेल वो इकतीस तारीख को रिजल्ट्स देंगे। तो बहुत सारे बड़े बड़े क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं और लाजमी है आगे नवंबर पंद्रह तारीख तक जब खत्म होना है तो आएंगे ही। और इंटरनेशनल फ्रंट पे जी डी पी डेटा आने वाला है जर्मनी का, सी पी आई डेटा आने वाला है वहां का, फिर यू एस के कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डेटा, फिर हम देख रहे हैं कि चाइना का N B S manufacturing P M I और बैंक ऑफ जापान का इंटरेस्ट रेट अनाउंसमेंट, फिर एस एंड पी का global manufacturing P M I data October का रिलीज होगा। बहुत सारे इवेंट्स हैं और फेड के इनफैक्ट रिजल्ट जो टू डे पॉलिसी है रिगार्डिंग इंटरेस्ट रेट्स जो कि नवंबर की एक तारीख को, उस पर तो पूरी नजरें बनी रहती है। जॉबलेस क्लेम्स के डेटा है, सो बहुत सारे data I can keep on talking about it, but yes अब हम आते हैं निफ्टी के लेवल्स के ऊपर जो उन्नीस हज़ार सैंतालीस पे बंद होने में सक्षम रहा बट वॉलेटाइल काफी रहेगा। नीचे मुझे ऐसा लगता है अठारह हजार नौ सौ सत्तर से लेकर अठारह हजार आठ सौ तीस should be a good support, हालांकि सिर्फ दो सौ पॉइंट नीचे है। और ऊपर मुझे लगता है कि उन्नीस हजार दो सौ will be difficult to cross, so उन्नीस हजार एक सौ तीस से लेकर उन्नीस हजार एक सौ नब्बे ये रेजिस्टेंस रहेगा। सो ओवरऑल दो सौ डेमा जो था अठारह हजार आठ सौ तीस उसको रिस्पेक्ट देते हुए सपोर्ट लिया और बाउंस किया था उन्नीस हजार छिहत्तर तक और बंद हुआ उन्नीस हजार सैंतालीस। बैंक निफ्टी अगेन काफी इनफैक्ट खराब हो गया चार्ट्स पे और अपने दो सौ डेमा जो तियालीस हजार दो सौ बीस है उसके नीचे बंद हुआ है। So that's not a good sign and again volatile लग रहा है ये भी और शार्प करेक्शन दिया था। तो बयालीस पांच सौ नब्बे से लेकर बयालीस तीन सौ पचास ये एक सपोर्ट रहेगा। रेजिस्टेंस चौवालीस बयालीस नौ सौ तीस से लेकर तियालीस दो सौ पचास, यानी कि दो सौ डे जो मूविंग एवरेज है वही अब रेजिस्टेंस बन गया। डॉलर तो देखिए कंटिन्यूसली स्ट्रांग रह ही रहा है और रूपी इनफैक्ट सस्टेन नहीं कर पा रहा, बट फिर भी लेवल्स ऐसे हो गए तिरासी पच्चीस पे बंद हुआ है। आउटलुक बाय ऑन डिप्स है, मतलब डॉलर के लिहाज से बोल रहा हूं जो हमारे लिए खराब है। और हायर बॉटम फॉर्मेशन देखने को मिला, ट्वेंटी डेमा जो तिरासी पॉइंट टू ज़ीरो उसके ऊपर बंद हुआ है। सो बेसिकली क्रूड ऑयल है या डॉलर है या बॉन्ड यील्ड्स है, जियोपॉलिटिकल टेंशन है, ये सारे इतने सारे नेगेटिव्स है मार्केट में, तो यही एक रीजन है कि मार्केट्स ने ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखा। और euro again sell on rise है, ये काफी वीक हो रहा है, तो सत्तासी पॉइंट नाइन वन पे बंद हुआ था, तो support will be eighty-seven point three zero to eighty-six point nine zero and resistance is eighty-eight point three zero to eighty-eight point nine zero. Dollar index जो मतलब मैं तो बोलूंगा कि बहुत बड़ा विलन है और सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है जिसको हम देखें तो big elephant in the room. So dollar index buy on dips again one zero six point four zero पे बंद हुआ, one zero five point nine zero to one zero five point three zero is the support and resistance is one zero six point nine zero to one zero seven point five zero. ये भी हायर बॉटम फॉर्मेशन दिखाया है, ट्वेंटी डेमा जो है one zero five point nine zero उसके ऊपर बंद हुआ है। Again gold has become attractive due to geopolitical tensions और यहाँ पे भी हायर बॉटम फॉर्मेशन है, ट्वेंटी डेमा fifty nine five nine zero के ऊपर बंद हुआ है। और gold sixty one one five six M C X दिसंबर की कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा हूं, तो it's a buy on dips again और सिक्सटी सेवन नाइन जीरो से लेकर sixty five seven zero will be the support and resistance will be sixty one three five zero to sixty one five three zero. Silver again has become strong, seven one seven one seven M C X दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट इंटरेस्टिंग फिगर है, ये बंद हुआ है और बाय ऑन डिप्स है यहाँ पे भी। So basically gold silver buy हो गए हैं और आपके डॉलर बाय हो गया, यानी कि ये तीनों चीजें नेगेटिव है इक्विटी मार्केट्स के लिए। और ये भी ट्वेंटी डेमा के ऊपर बंद होने में सक्षम रहा। तो seventy one one ninety two seventy five nine zero is the support and resistance is seventy five three zero to seventy two five three zero to seventy two nine five zero. Again copper is range bound, copper अपने Twenty डेमा के आसपास बंद हुआ है, that is seven zero seven, और मतलब रेंज बाउंड है, सो uh, बहुत ज़्यादा मैं इसके बारे में बातचीत नहीं करूंगा। क्रूड ऑयल अगेन, जैसा कि मैंने कहा, ये भी हायर बॉटम फॉर्मेशन दिखा रहा है। हंड्रेड डेमा जो है सिक्स एट फाइव जीरो इसके ऊपर बंद हुआ है। सो बाय ऑन डिप्स है, seven one two eight M C X November contract बंद हुआ है और seven zero nine zero to six eight nine zero is the support and resistance is seven one nine zero to seven two five zero. And technical pick of the week जिसका इंतजार रहता है और वो है एक I T stock and that is one of the largest I T companies of the country, Coforge Limited, और ये फाइव डबल जीरो नाइन पे बंद हुआ है और target is five zero nine zero to five one three zero and stop loss is four nine five zero. Stop loss उसका बिल्कुल ध्यान रखिए क्योंकि ऐसे मार्केट्स में stop losses are very important and I T sector कोई बहुत ज्यादा अच्छा नहीं कर रहा है, बट यस कुछ मिड कैप I T stocks और जो दूसरी I T companies है वो कुछ अच्छा कर रहे थे, रिजल्ट्स वहां अच्छे आए। सो बेसिकली एक करेक्शन हुआ और फाइव सेवन सिक्स थ्री से लेकर four seven five seven support लिया, फोर सिक्स फाइव जीरो जो अपना टू हंड्रेड डेमा है, तो इसलिए स्टॉक को हम लाए हैं। और again technical pick of the week, अगर कमोडिटीज की बात करें, एग्री कमोडिटीज बहुत ज्यादा लोगों को इंटरेस्ट नहीं आता क्योंकि जो ये वीडियो देख रहे हैं मोस्टली इक्विटीज वाले हैं, बट एनीवेज हम कोई ना कोई एक कमोडिटी भी लाते हैं, भले वो एग्री हो या नॉन एग्री हो। तो धनिया धनिया को आप बाई किया जा सकता है। Seven four two four is the current market price and seven five nine zero to seven six five zero is the target and stop loss is seven three five zero. यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, हायर बॉटम फॉर्मेशन है और इसलिए ये सपोर्ट ले रहा है। सो, ये जो भी हमने बात की है, जो भी पिक्स दी है, ये सारे आप लोग अपनी रिसर्च और करें। और एक Disclaimer है कि हमने हमारे clients को भी ये सारी रिकमेंडेशंस दी हुई है, बट आप अपना रिसर्च स्वयं करें। Educational पर्पस के लिए हमने ये वीडियो बनाया। And thank you so much once again and happy weekend.